स्तानिय शिरिनबाई नेतरवाला विद्याले तुमसर में खुली बैट बिंटन्स परदा संपन्न हुई इस आउसर पर नेतरवाला समुव के अध्यक्ष एबडी नेतरवाला मुख्य रूप से उपस्ति थे जबकि विद्यालाय के प्राचारिय पी बिमल प्रमुकतिती के रूप में उपस्ति थे सुसर पर नाउनेर्मीत एबडी एन बैंट बिंटन स्टेडियम और जिन का अध्खाटन एबडी नेतरवालों के हाथों किया गया समारो में उपप्राचारिय संगिता बिमल प्रशासनिक अधिकारी रुशप संतोष टूर्णामेंट आयोजन समिती के सदस्य विनोत तितरमारे जैन तगने सुधीश मेनन राजु जगनात राजेश पिल्ले हरीज जोशी बाला गोस्वामी अभिशेक अगरवार संजे रा दिनेज देशमुक हर्षल मिर्जाबेग UDL कंपणी के महाप्रबंदक मेलकर प्रशासनिक मैनेजर चक्रवर्ती दुबे करनल मलेकर आधि उपस्तित थे तीन दिन तक चले इस टूर्णामेंट में देश के विबिन हिस्सों से प्रतिश्टित खिलाडियों ने हिस्सा लिय आधिका शाल और श्रीफल देकर सतकार किया गया टूर्णामेंट में सभी स्तर के खेल सुचारू रूप से संपन्नु है खिलाडियों के भोजन तथा आवास की व्यवस्ता की गई थी टूर्णामेंट में प्रतम तथा द्वीदियस्तान पाने वाले खिलाडियों के आप जान सते हैं कि सर श्पोर्स में बहुत जादा इंट्रेस्टेड है और जब यह चीज उनक्यों आवगत कराया गया कि सर एक ऐसी फैसलिटी के बारे में हम सोच रहे हैं तो उनका पहला कहना यह था क्या यह यहां पर वूडंकॉट बनेगा सबसे पहला सवाल उन्हें उन्होंने मुझसे पुछा क्या यहां वोड्ण कोट बनेगा मैं वुला नहीं से वूडंकौट पॉसिबल नहीं है क्योंकि ब्लैक कॉटन सॉइल है तर्माइट इश्यू विल कम अप और नॉट बिल टो मेंटेन देन यह लाइक फिर क्या कोट बना बट देन वी थाइट वी थॉट फॉर अधर अप्शन्स हमने बहुत अच्छी कुश्टिंग के साथ में यह कोट अभी बनाया है और सर का अभी तो वी थे अपिस्टे प्यांदा लगाएंगे कि हम सर को जब ग्राउंड दिखा रहे थे क्रिकेट ग्राउंड के बारे बताया कि सर वी सी अप्रूब ग्राउंड है उनका एक ही कहना सर अर्भी मल इसमें कंकर ने क्या मैं बोला है सर उनका कहना था फिर कॉन सा ग्र बारे ने थे यो थे चिए मतलब दूं थे यूज्था रहुजा लगा रहुझा रहुझा थे लिखी तो अफूर बाश्व कर दो अवह व्यूद जूफ टूट्ए उनका ब्राउंड रह जै रहुजा थे वी तो अवी अधर दो अन्रूद मृत रह वी तो प्रूद टूए or two that we have done, are much more nutritious, they are bigger, they are more colour, they are sweeter. So I want to part that knowledge at some point to the poor farmers all around me, who all they do is do paddy and rice and wheat, that's all they know. And their earnings are very, very meagre per year, per acre. So if we can even double that in the next five years for them, I think I have done them a service. So yes, I want to give back. BCN News के लिए अभिशेक पांसे की रिपोर्ट